सनीवार का दिन नियाय की देवता सनीदेव को समर्पित होता है जोतिसास के मुताबिक सनीदेव नियाय प्रीदेवता कहे जाते हैं और वो मनुस्के के कर्मों के हिसाब से फल देते हैं इसलिए उन्हें डंडा अधिकारी भी कहा जाता है कहते हैं सनी देव की कृपा जिस पर हो जाए वो वेक्ति फकीर से राजा बन जाता है और इसके विपरीत सनी की कूर्दस्टी जिस पर पढ़ जाए वो वेक्ति कंगाल हो जाता है सनीवार का दिन एक ऐसा दिन है जब आप सनीदेव की किर्पा प्राप कर सकते हैं लेकिन इस दिन कुछ ऐसे काम भी है जिसे करने से लोगों को बचना चाहिए कोई कश्ट में हो अगर आप उसकी मदद कर देते हैं तो सनी भगवान प्रशन हो जाते हैं दूसरा सनी भगवान का अधिकार क्या है न्याय पर है न्याय प्रिय है वह न्याय देते हैं न्याय प्रदाता है तो हमको सनीवार के दिन जूट नहीं बोलना चाहिए हमको न्याय क प्थ्य का साथ देना चाहिए मैंने पहले ही का चका हूँ की दसमभाव रेकातस्भाव के स्वामीं दसमभाव काल पूरुश की कुंडली में कर्म है और एकातस्भाव लाब है जो कर्म हम करेंगे उसका परिणा जो भी कर्म हम करेंगे कर्म अंडे वाधिकार अस्ते मा फले सुकदाचन मा कर्म फल हे तुर्भू संगोसत कर्म ने कहा कि कर्म करो कर्म फल की चिंता मत करो फल के प्रदाता भगवान शनी है तो इसलिए हमको सनिवार के दिन जूट नहीं बोलना चाहिए सनी भगवान अगर सनी गणबण है तो व्यक्ति मद्यमांस मदिरा की ओर जाएगा अगर हमें अपने को अच्छा रखना है तो सनिवार के दिन मद्यमांस और मदिरा का त्याक सनिवार ही नहीं किसी भी दिन हमें मद्यमांस और मदिरा का सेवन नहीं करना जाए अगर कोई ब्यक्ति सनिवार के दिन मद्यमांस मदिरा का सेवन कर रहा हो तो जब भी आमाउश्या हो सनिवार के दिन बटुक भैरों के मंदिर में जा करके अगर सराब वह चड़ा देता है तो उसकी यह सराब जैसी समस्या है समख्ट हुआएगगे दूसरी बात है सनि भगवान लोहे में बास करते हैं तो सनिवार के दिन लोहा नहीं खरीदना चाहिए लोहा जो है हमारे लिए हानिकारक होता है लोहा है क्या यह सुक की वस्तू है किसी सुक की वस्तू में हम उसका प्रयोग करते हैं इसका संबंद चतुर्थ भाव से होता है और इसका कारकत तो सनी को जाता है तो सनी दसम्वा स्थान में होने के कारण कहीं ने कहीं से वह प्रभावी करेगा चुत्रतभाव को इसे सनीवार के दिल लोहा हमें नहीं खरिदना चाहिए